Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है, हम लोगों का न्यू बेसिक सिलाई कोर्स चल रहा है, तो इसमें हम लोगों ने अभी तक तेईस क्लास कंप्लीट कर लिया है। ये हमारी चौबीसवीं क्लास है। तो हम लोगों ने पिछली वाली क्लास में कॉलर वाले ब्लाउज की सिलाई सीखे थे और आज की इस वीडियो में हम लोग ब्लाउज़ में इसी के आगे जो हमने स्लीव्स नहीं लगाया था इस ब्लाउज़ में, मैंने आपको पिछली वीडियो में पूरा नहीं दिखा पाई थी, तो आज के दिन हम लोग यहाँ पर अपनी ब्लाउज़ में स्लीव्स लगाना सीखेंगे। तो चलो सबसे पहले हमें क्या करना होता है, अपने ब्लाउज़ को उल्टा करके लेंगे, ठीक है। तो ब्लाउज़ को उल्टा करके रख लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने अपने पूरे ब्लाउज़ को उल्टा करके रख लिया है और ब्लाउज़ को उल्टा करके रखेंगे और स्लीव्स को सीधी करके लेंगे। तो इतना ध्यान रखना है कि हमारा ब्लाउज़ जो है वो उल्टा रहेगा और स्लीव्स हमारी दोनों सीधी रहेंगी। अब इतना करने के बाद जो हमने अपने स्लीव्स में कटिंग करते समय हाफ इंच डाउन करते हैं तो ये हमारा ऊपर रहेगा और यहाँ पर जो सिलाई होती है ये फिटिंग हमारी नीचे की साइड रहेगी। तो इस तरह से ये स्लीव्स हमारी इधर की हुई और ये वाली स्लीव्स इधर की हुई। तो देखो इधर भी हमारा हाफ इंच जो डाउन है ये ऊपर है और फिटिंग नीचे है। तो ये स्लीव्स इधर की हो गई, ये स्लीव्स इधर की हो गई। तो अब इस तरह से हमें पता चल गया कि कौन सी स्लीव्स किधर लगानी है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये पता ज़रूर कर लेना है, वरना इधर उधर लगा दोगे तो जो हाफ इंच डाउन किया है तो अगर पीछे साइड को लग जाएगा तो फिर वहाँ पर खिंचाव आएगा और फ्रंट पार्ट में झोल आ जाएगा, ठीक है। अब चलो यहाँ पर हमने इतना सीख लिया। अब इसके बाद हम एक एक sleeves lgana सीखेंगे। तो अब ये स्लीव्स है, इसको हम अपने आर्म होल के अंदर ऐसे डालेंगे। तो देखो इस तरह से हमको अपने आर्म होल की गोलाई के अंदर स्लीव्स को हमने डाल दिया है इस तरह से। अब दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर से नाप लेनी है। तो देखो दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर है, लेकिन फिर भी अगर आपको थोड़ा बहुत डाउट है तो इस तरह से फिटिंग से फिटिंग मिलाइएगा और मिलाने के बाद दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर से इस तरह से नापते चलिए। अब मेरे पास एक कमेंट्स आया हुआ था इसके लिए कि हमारे स्लीव्स जो है वो जो गोलाई होती है तो दोनों की बराबर नहीं आ पाती है, तो हम इसके लिए क्या करें। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सारा कुछ बता दूंगी। देखो यहाँ पर तो पहले मैं आपको देख लेती हूँ कि ये हमारी गोलाई बिल्कुल बराबर है या नहीं। तो फिर से इधर साइड हमारी फिटिंग में ही फिटिंग मिलके आनी चाहिए। तो देखो ये हमारी फिटिंग में फिटिंग फिर से मिलके आ चुकी है। अब देखो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, जैसे आपकी गोलाई बराबर नहीं आ रही है, स्लीव्स छोटी पड़ जा रही या फिर आपका ब्लाउज़ जो है वो बड़ा जा रहा है या फिर ब्लाउज़ की गोलाई छोटी पड़ जा रही है, तब आपको क्या करना है, जैसे अगर ब्लाउज़ की गोलाई आपको छोटी पड़ रही है तो स्लीव्स की गोलाई अगर ज़्यादा है तो फिर यहाँ पर आपको थोड़ी सी इधर साइड को तिरछे में सिलाई लगा के फिर एडजस्ट कर देना है। लेकिन अगर आपके स्लीव्स की गोलाई कम है और ब्लाउज़ की गोलाई ज़्यादा है तो फिर आपको यहाँ पर सिलाई नहीं लगाना है, वरना फिर यहाँ पर आपके खिंचाव आएगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, जो हमारी स्लीव्स है ना, ये आपको सिलाई खोलनी होगी और यहाँ से इतना कपड़ा जो हमारा मार्जिन है यहाँ पर सिलाई लगा के तिरछे में और इतनी सिलाई खोल दोगे तो इतना कपड़ा हमारा खुल जाएगा, तो हमारी गोलाई फिर बराबर आ जाएगी, है ना। तो चलो यहाँ पर अब गोलाई पूरी तो बराबर है, सिलाई कैसे लगाएंगे तो वो भी सीख लेते हैं। तो देखो यहाँ पर फिटिंग से फिटिंग बिल्कुल बराबर से मिलाना है। मिलाने के बाद यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, जो हमारा Blouse वाला मार्जिन है इसको हम फ्रंट पार्ट की साइड को ऐसे तीरा बना के फोल्ड करेंगे, इस तरह से उंगली से दबा के रखेंगे इस वाली उंगली से। और फिर इसके बाद जो हमारे स्लीव्स वाला मार्जिन है इसको हम उसके अपोजिट साइड इस तरह से फोल्ड करेंगे, तीरा बनाएंगे और ऐसे फोल्ड करा। अब हम पूरे ही गोलाई पे यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे गोलाई पे सिलाई लगा लिया है, देख सकते हो। अब मैं इसको एक बार आपको सीधा करके दिखा देती हूँ। तो देखो फ्रेंड्स, ये हमारी स्लीव्स जुड़ चुकी है Blouse में। अब जैसे हमने ये वाली sleeves लगा के कंप्लीट करा है ना, सेम तरीके से अब हम इधर वाली स्लीव्स को भी लगा लेंगे। तो अब तो बताने की ज़रूरत नहीं है कि किस तरह से लगानी होती है, आप भी लगा लोगे। तो बस मैं यहाँ पर लगा के इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने दोनों साइड sleeves लगा के कंप्लीट कर लिया है अपने Blouse को। तो ये हमारा पूरा Blouse कंप्लीट हो गया है। बस इसमें हमें अभी गले में तुरपाई करनी होगी, बाकी नीचे की साइड तुरपाई और यहाँ पर हुक पट्टी में, मतलब घटवा पट्टी में, और यहाँ पर फिर इसके बाद यहाँ पर हम जो भी अपना हुक वगैरह जो भी लगाएंगे, बटन वगैरह वो लगा देना है। बस उसके बाद पूरा Blouse हमारा पहनने के लिए रेडी हो जाएगा। यहाँ पर बनाने के बाद फिर आप एक बार प्रेस लगा देना, उससे ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी आपके Blouse में। तो चलो यहाँ पर हमने अपना पूरा Blouse बना के कंप्लीट कर लिया है। अब हम Blouse को साइड में रखते हैं। आपको मुझे एक चीज़ बतानी है, जैसे कि आप लोग मेरे पास बार बार बहुत ज़्यादा कमेंट्स करते हो कि हमको इस वाले Blouse की कटिंग बता दीजिए, और फिर बोलते हो कि हमें इसका आगे का वीडियोस नहीं मिला है। तो मैं यहाँ पर आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ।
तो फ्रेंड्स देखो, जैसे कि यहाँ पर मेरे चैनल पे वीडियो देख रहे हो और देखने के बाद जो मेरा नाम लिखा हुआ है ना, Sandhya Silai Designs, उसी पे टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर इस तरह से आपको कुछ ओपन हो जाएगा पेज। अब ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको जाना है जो Sandhya Silai Designs शॉर्ट्स लिखा हुआ है। जैसे कि आप लोग मुझसे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करते हो कि लटकन और भी स्लीव्स की डिज़ाइन बाकी भी सिखाइए, तो मेरा ये जो दूसरा वाला चैनल है ना, इसमें मैं आप लोगों को बहुत सी प्यारी प्यारी सी डिज़ाइन शेयर करती हूँ। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बस यहाँ पर बहुत सी डिज़ाइंस मैंने ऐसी बताई हुई है जहाँ पर आपको हर एक चीज़ सीखने को मिलेगा। तो बहुत सी वीडियो मैंने यहाँ पर डाल चुकी हूँ। तो देखो तीन सौ उन्यासी वीडियो यहाँ पर मैंने डाल चुका है, तो तीन सौ उन्यासी आपको डिज़ाइंस देखने को मिलेगी। तो अगर आपको सीखना है तो जाइए, यहाँ पर सब्सक्राइब लिखा होगा रेड कलर का, वहीं पर आपको क्लिक कर देना है और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना है, जिससे नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगी। अब चलो ये तो बात हो गई हमारी डिज़ाइन वाले की, लेकिन आप लोग जैसे कमेंट्स करते हो कि हमें थ्योरी बता दीजिए, तो चलो यहाँ पर जैसे मेरा पेज दिख रहा है जो मेरा चैनल है, अब यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में हम आ गए। अब यहाँ आने के बाद देखो यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मेरी सारी बनी हुई है। तो जैसे आपको कोई भी थ्योरी लिखनी है ना, तो थ्योरी की प्लेलिस्ट अलग है, ये है। और यहाँ पर आप अगर शुरू से एक क्लास वन टू थ्री केवल थ्योरी लिखना चाहते हो तो इस तरह से ये सारी वीडियोस डली हुई हैं कि किस तरह से आपको नोट करनी है पूरी कॉपी। तो बस यहाँ से पहली वीडियो ये देखना और सारा कुछ नोट कर लेना, फिर ये देखना, फिर ये देखना और सारा कुछ नोट करते जाना। और सारी वीडियो यहाँ पर आप देखते हुए नोट कर लेना, सारी थ्योरी आपको मिल जाएगी। I hope आपको यहाँ पर अब कोई कंफ्यूजन नहीं रह गया होगा, क्योंकि थ्योरी के लिए मेरे पास बहुत से कमेंट्स आते हैं कि हमें थ्योरी बता दीजिए। जो भी मैं कॉपी से दिखाती हूँ किसी किसी उसमें वीडियोस में, तो फिर वहाँ पर कमेंट्स आता है कि आप मैम हमें यहाँ पर पूरी कॉपी शेयर करिए तो हम लोग भी नोट्स कंप्लीट कर लें। तो मैंने इसकी सारी वीडियोस अपलोड कर दी है और आप जाकर यहाँ से नोट कर लीजिएगा। इसका मैंने प्लेलिस्ट भी बना दिया है अलग, तो आपको आसानी रहेगी सारा कुछ नोट करने में। तो जाइए फटाफट से और सारा कुछ नोट कर लीजिएगा और मेरे दूसरे वाले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और अगर अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो जाकर फॉलो कर लो, वहाँ पे भी मैं आप लोगों को बहुत प्यारी प्यारी सी डिज़ाइन शेयर करती हूँ। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।